गुद मॉर्णिंग मिस। गुद मॉर्णिंग क्लास। मिस हापी टीचर्स दे मिस। ओ तैंक यू सो मच मैं लवली स्टूदेंट्स। आज टीचर्स दे है तो आज मैं दूगी आपको एक स्पेशल लेसन। इंडिया के कुछ लेजेंडरी टीचर्स के बारे में। तो क्या आप तयार हैं? येस मिस। डॉक्टर सर्वपली राधाकृष्णन ये इंडिया के पहले वाइस प्रेजिडेंट थे और दूसरे प्रेजिडेंट। और ये इतने लेजेंडरी टीचर्स थे कि इनके बर्थ डे याने 5 सेप्टेंबर को इंडिया में टीचर्स दे मनाया जाता है। डॉक्टर राधाकृष्णन का मानना था कि किताबी नौलेज के अलावा स्पिरिच्वल नौलेज यानि अध्यात्मिक ज्यान भी बहुत महत्वपोर्ण है। उन्हें भारत रत्न से भी समानित किया गया था। सावित्री बाईफुले ये हमारे देश की पहली महिला टीचर थी। इन्होंने 1848 में अपने पती के साथ मिलकर एक स्कूल खोला। जहां ये लड़कियों को पढ़ाती थी। उस जमाने में लड़कियों को पढ़ाना और एक महिला का टीचर होना आम बात नहीं थी। उन्ह जैते याने सच की हमेशा जीत होती है। श्री रबिंद्रनाथ टेगौर ये भी एक महान टीचर थे। इन्होंने हमारा नाशनल एंथम जंगनमन लिखा है, नोबल पुरसकार जीता है। लेकिन इसके अलावा इन्होंने स्थापना की शांती निकेतन की, जहां कई पहला प्रेम था तीचेंग। कलाम सहब का मानना था कि हर स्टूडेंट का अधिकार है, सेफ ड्रिंकिंग वॉटर, क्लीन टॉयलेट्स और प्लेग्राउंड तभी मान से क्विकास हो सकता है। कलाम सहब ने योगदान दिया इंडिया को एक न्यूक्लियर पावर बनाने मे और साथ ही हमारे स्पेस प्रोग्राम में जब ये डियाडियो में चार डेकेज तक कारे रत थे। अंत में बात करते हैं खांसर की। खुद गरीब परिस्तिती से थे, इसलिए आईएस बनने की जो कोचिंग क्लासिस होती हैं उन्हें अफॉर्ड नहीं कर पाए। तो उन्ह अब दाय। तो आईएस आफ तरह थे एपी तीचर से